So hello guys, welcome back to the Snowhill Trader. ठीक है, Rakshit Rai this side. तो बेसिकली ये एक छोटा सा मैं एनालिसिस वीडियो बनाने वाला हूँ। कल के लिए मैं क्या प्लान कर सकता हूँ कल के लिए, ठीक है, जो भी ट्रेड वगैरह मैं देखने वाला हूँ या कुछ सेटअप्स अगर बनते हैं, ठीक है। सो ये है बैंक निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इस चार्ट को देखोगे ना, तो अभी जो कुछ दिनों से जो प्राइस आया पिछले एक दो महीनों से अगर आप देखोगे, ठीक है, सो यहाँ से देखो आपको एक शार्प रैली दिखेगी आपको, and this is the all time high जो यहाँ पे प्राइस ने बनाया हुआ है। सो अगर मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज में बताऊँ कि ऑल टाइम हाई पे थोड़ा सा ट्रेड करना ना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। बट अभी के सिनेरियो पे अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे एक आपको वॉइड भी दिख रहा है, ठीक है, एक बहुत तगड़ा वॉइड है यहाँ पे, इतना बड़े बड़े वॉल्यूम गैप्स यहाँ पे दिखे हुए हैं, ठीक है। और बेसिकली ये एक इलेक्शन टाइम के हैं जो भी हुआ है, तो बेसिकली ये फिल होने बहुत ज़रूरी है, अभी नहीं फ्यूचर में ये ज़रूर होंगे, ठीक है, ठीक है। अगर और एक और चीज़ आप देखो, यहाँ पे डबल टॉप थे बने हुए, ठीक है, तो प्राइस ने बेसिकली यहाँ पे रेड मारी हुई है ऊपर ऑल एक्सटर्नल लिक्विडिटी एरिया में। सो अगर आप इस रेंज को देखोगे, इस हाई से इस लो को अगर आप देखते हो, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी रेंज बनती है, ठीक है। और इसका भी अगर इक्विलिब्रियम हम देखेंगे तो समवेयर अराउंड यहाँ कहीं आना चाहिए, ठीक है। सो आने वाले मंथ्स या वीक्स में अगर आप कह लो, तो कहीं ना कहीं मैं यहाँ पर इस लेवल तक तो मैं टारगेट कर ही रहा हूँ, ठीक है, जो ये वॉइड है यहाँ तक तो प्राइस को आना चाहिए। आ, किस बेस पे मैं ये बोल रहा हूँ, ये देखो, ये है वीकली टाइम फ्रेम, ठीक है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे आपको इजीली थोड़ा समझ आ जाएगा। बेसिकली यही डबल टॉप्स रेड बजी थी, तो यहाँ तक मैं रिट्रेसमेंट एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जो यहाँ पे इतना बड़ा ये फेयर वैल्यू गैप बना हुआ है और प्लस वॉल्यूम इम्बैलेंस है, और प्लस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक मिटिगेशन ब्लॉक है। सो एटलीस्ट इस लेवल तक, यहाँ तक मैं एक रिट्रेसमेंट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वीकली के बेसिस पे। बट हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो वीकली का तो हमारे को बस एक बायास चाहिए होता है, ठीक है। तो यहाँ देखो, तो अब आते हैं डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से, तो ये तो थी एक वीकली बेस की रेंज, ठीक है। बट डेली बेस की रेंज अगर आप यहाँ देखोगे ना, तो डेली में अगर आप देखोगे ये हाई जो अभी रिसेंटली बना था, ठीक है, दो तीन दिन पहले, और एक ये वाला लो, तो ये भी अपने आप में एक रेंज है, ठीक है, जिस रेंज के अंदर अभी हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक है, ये वाला, ये जो आपको एक रेड कैंडल, ब्लैक कैंडल जो आपको यहाँ दिख रही है, ठीक है। सो अभी प्राइस ने क्या किया, एक शार्प फॉल दिया था, बेसिकली इस ऑर्डर ब्लॉक पे ये क्लोज हुआ है। तो आओ अब चलते हैं आवरली पे।
Okay, so let me add the annotations. Okay, so here the annotations are. तो सबसे पहले देखो ये जो लेवल था वो वीकली वाला जो मैं आपको बता रहा था mid level, basically mitigation block जो यहाँ पीछे है चार्ट में, ठीक है। सो ये जो कि मैं आगे आने वाले टाइम पे कुछ ना कुछ प्लान कर रहा हूँ, बट अगर अभी आप यहाँ देखोगे तो ये है वो डेली टाइम फ्रेम का ऑर्डर ब्लॉक, ठीक है, ये वाला जो एरिया है, और ये है मीन थ्रेशोल्ड उसी डेली कैंडल का। सो अभी के लिए मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, अगर आप ये देखोगे अभी तक प्राइस क्या कर रहा था, ठीक है, कंटिन्यूसली रैली कर रहा था ऊपर को, हायर हाइज हायर हाइज, ठीक है। और एक कोई भी अभी तक देखो, अब कोई भी अगर यहाँ पे प्राइस ने जैसे जो भी लोज बनाए हुए हैं, ठीक है, ये लो है, ये लो है, ठीक है, यहाँ पे लो है, तो बेसिकली एक प्रॉपर यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ब्रेक हमारे को नहीं मिला था। बट अगर आप यहाँ देखोगे तो ये भी एक लो था, राइट, तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ब्रेक मिला था, बट उसके बाद जो ये वाला जो लो बनाया है ये एक स्विंग फेलियर हो गया, ठीक है, यहाँ पे भी ब्रेक, प्लस उसके साथ ये वाला एरिया भी ब्रेक हो चुका है। तो बेसिकली यहाँ पे एक जो ट्रेंड है, ट्रेंड में एक स्ट्रक्चरल शिफ्ट आया है, ये आप कह सकते हो change in state of delivery हमारे को यहाँ देखने को मिली हुई है आवरली टाइम फ्रेम के हिसाब से। तो ये क्या था, ये था एक ब्रेकर ऑर्डर ब्लॉक पहले, ठीक है, यहाँ से बाइंग एक्सपेक्टेड थी, ठीक है, यहाँ से प्राइस को इस हाई को टेक करना चाहिए था, बट नहीं हो पाया, ये ब्रेक हो गया नीचे की तरफ को, तो ऑटोमेटिकली एक ब्रेकर की तरह काम करेगा। तो और दूसरी चीज़ अगर आप यहाँ देखोगे तो एक शार्प सेलिंग हमारे को देखने को मिली है, ठीक है, कहाँ तक, इस ऑर्डर ब्लॉक तक। तो अब मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जब प्राइस को अगर नीचे जाना भी होगा तो यहाँ से हल्की सी बाइंग आ सकती है ब्रेकर तक, ठीक है, और इस ब्रेकर से फिर मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ फिर से लोअर प्राइसेस नीचे के लिए। और कहाँ तक जा सकते हैं, ये वाला जो एरिया है, ठीक है, यहाँ तक मैं एक डाउन ट्रेंड अब आने वाले दिनों में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सो अब आओ अब चलते हैं एक फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे। तो ये फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम यहाँ पे भी देखो आप, ये आवरली का जो ये ब्रेकर है, ठीक है। अब मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो ये डेली ऑर्डर ब्लॉक है, यहाँ से मैं समथिंग समथिंग कुछ ना कुछ बुलिशनेस एक्सपेक्ट करूँगा, कहाँ तक, इस ब्रेकर तक, और इस ब्रेकर से फिर से मैं अब बेरिशनेस एक्सपेक्ट करूँगा नीचे तक, ठीक है। सो एक और चीज़ है कि अगर ये ब्रेकर फेल होता है, ठीक है, so it can either be a deep retracement, ठीक है, क्योंकि ये भी एक इंपॉर्टेंट लो है। तो अगर आप यहाँ पे भी ऑप्टिमल ट्रेड एंट्री को अगर देखोगे इस लो से इस हाई तक, ठीक है, तो ये भी एक गोल्डन जोन है, ठीक है, zero point six two seven zero five four seven nine एकदम सेंटर पॉइंट है। तो यहाँ से हो सकता है कि ये शार्पली ऊपर को चला जाए, हो सकता है, ठीक है, नहीं भी हो सकता है, हो भी सकता है। सो, लेकिन हमारा काम है इंटरडे को थोड़े बहुत छोटे छोटे ट्रेड्स कैप्चर करना। तो बेसिकली यहाँ पे यहाँ पे मैं देखूंगा अगर कल अगर फ्लैट ओपन होता है तो और मेरे को यहाँ पे कुछ डिस्प्लेसमेंट्स दिखती है ऊपर की साइड को, या छोटे टाइम फ्रेम पे कुछ स्ट्रक्चरल ब्रेक्स दिखते हैं, सो यहाँ से मैं कोशिश कर सकता हूँ कि मेरे को यहाँ तक एक मूव मैं पकड़ पाऊँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अगर ओपनिंग डायरेक्टली यहाँ पर होती है तो यहाँ पर देखेंगे हम पहले कुछ अगर बियरिशनेस अगर कुछ दिखती है तो हम फिर से टारगेट करने वाले नीचे की तरफ, ठीक है।
और अगर नीचे ओपन होता है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं प्राइस को गैप फिल होने का। जैसे ही प्राइस गैप फिल करता है तो वहाँ पे फिर से देख सकते हैं हम, अगर छोटे टाइम फ्रेम पे कुछ स्ट्रक्चर ब्रेक्स हमारे को नीचे की तरफ को दिखते हैं तो वहाँ से हम फिर से नीचे को बैठ सकते हैं। बेसिकली फिर इन लोस को टारगेट करेंगे और इन लोस को टारगेट करेंगे। तो बेसिकली ये है मेरा बैंक निफ्टी का एनालिसिस जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला था। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। So please guys like share and subscribe. Thank you.